नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। इस बार जो है वो राशिफल भी विशेष है। नवरात्र के नौ दिनों में हर राशि वाले जातक को किस प्रकार मां भगवती की विशेष साधना करनी चाहिए, हम लोग इस बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि आज नवरात्र की द्वितीया की तिथि में आप किस तरीके से माता भगवती की विशेष कृपा आराधना ले सकते हैं अपने राशि अनुसार कुछ उपाय करके। मेष राशि वाले जातक लोगों को देवी दुर्गा की विशेष आराधना पूजा करनी चाहिए। इसके लिए आपके लिए जो जाप का विशेष मंत्र है वो है ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। इक्कीस माला अगर आज आप जाप करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा, या फिर दुर्गा सप्तशती या दुर्गा चालीसा का पाठ भी आप कर सकते हैं अगर आप इस मंत्र का इक्कीस माला जाप नहीं कर सकते। ऐसी स्थिति में एक सौ आठ बार जाप करें और फिर दुर्गा चालीसा का या दुर्गा सप्तशती का कुछ पाठ आपको जरूर कर लेना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों को मां काली की आराधना विशेष पुण्य फलदायी रहेगी आपके लिए। आपके लिए जाप का मंत्र रहेगा क्रींग ह्रीं क्लींग। इस मंत्र का आपको ग्यारह माला जाप अगर आज आप कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। साथ ही साथ श्री कालिका सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए, इससे आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों को मां तारा की विशेष पूजा करें। आपके लिए जाप का विशेष मंत्र है ओम ह्रीं त्रींग हुम फट। <clears throat> इक्कीस माला आपको भी जाप करने का प्रयास करना चाहिए। इसके साथ साथ तारा कवच का पाठ करते हैं तो सभी कष्टों का निवारण बहुत आसानी से हो सकता है। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों को आपको माता कमला की विशेष पूजा आराधना करनी चाहिए। आपके लिए जाप का जो विशेष मंत्र है वो है ओम कमल वासिन्यै स्वाहा। ग्यारह माला जाप आज आप करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। साथ ही साथ श्री सूक्त का पाठ करें, इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों को मां त्रिपुर भैरवी की पूजा खास फलदायी रहेगी आपके लिए। आपके लिए जो विशेष मंत्र है वो है ओम क्लींग सौह सौह क्लींग। इक्कीस माला आपको आज इसका जाप करने का प्रयास करना चाहिए। भैरवी त्रिलोक के विजय कवच का पाठ करते हैं तो ये भी आपके लिए विशेष कल्याणकारी होगा। <clears throat> कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों को मां मातंगी की विशेष पूजा अर्चना करनी चाहिए। आपके लिए विशेष मंत्र है ओम ह्रीं क्लींग हुम मातंगी फट स्वाहा। ग्यारह माला जाप करना आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी रहेगा। माता मातंगी सहस्त्रनाम का पाठ भी अगर आप करते हैं तो आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों को महाकाली की आराधना करना बहुत अच्छा आपके लिए रहने वाला है। आपके लिए जो विशेष मंत्र है वो है त्रींग त्रींग त्रींग। ये माता का बीज मंत्र है, तो इसका आपको जाप करना चाहिए। इक्यावन माला अगर आज आप जाप कर लेते हैं तो आपके लिए कल्याणकारी होगा। कामाख्या कवच या फिर कामाख्या चालीसा का भी आप पाठ कर सकते हैं, इससे आपको समस्त कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों को माता दुर्गा की आराधना करनी चाहिए और आपके लिए जो विशेष मंत्र है वो है ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। इस मंत्र की इक्कीस माला का जाप आपको करने का प्रयास करना चाहिए। दुर्गा सहस्त्रनामावली का पाठ करना भी आपके लिए कल्याणकारी सिद्ध हो सकता है। <clears throat> धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आपको मां बगलामुखी की विशेष पूजा अर्चना करनी चाहिए। आपके लिए विशेष मंत्र है श्रींग रिंग एंग भगवती बगले श्रींग श्रियम देहि देहि स्वाहा। 21 माला आपको जाप करने का प्रयास करना चाहिए। साथ ही साथ बगला त्रैलोक्य विजय कवच का पाठ करते हैं तो यह आपके लिए चमत्कारी सिद्ध होगा। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों को माता षोडशी की विशेष आराधना करनी चाहिए। आपके लिए जाप का मंत्र है श्रींग, ये माता का बीज मंत्र है। इसका आपको 108 बार नियम से आज जाप जरूर कर लेना चाहिए। साथ ही साथ ललिता सहस्त्रनाम का पाठ करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए मां भुवनेश्वरी की विशेष पूजा आपके लिए बहुत खास फलदायी सिद्ध हो सकती है। आपके लिए जाप का जो मंत्र है वो है एंग रींग श्रींग। 11 माला इसका जाप आप करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। साथ ही साथ दुर्गा सप्तशती का आपको कुछ पाठ जरूर कर लेना चाहिए। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों को भी मां बग, बगलामुखी की पूजा आराधना करनी चाहिए। आपके लिए जो माता का विशेष मंत्र है वो है श्रींग रींग इंग भगवती बगले श्रीयंग देहि देहि स्वाहा। इस मंत्र का भी आपको 11 माला जाप करने का प्रयास करना चाहिए। साथ ही साथ बगला त्रैलोक्य विजय कवच का पाठ करते हैं तो यह आपके लिए कल्याणकारी सिद्ध होगा। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना कि किस तरीके से आपको जो है अपनी राशि अनुसार देवी भगवती को प्रसन्न करने के लिए पूजा आराधना करनी चाहिए। सभी राशि वाले जातक लोगों को समान रूप से यदि दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं तो करना चाहिए। ये सभी के लिए सर्वसिद्धि प्रदान करने वाला पाठ माना जाता है। और अगर आप नहीं कर सकते तो आपको किसी ब्राह्मण से अपने परिवार के निमित्त, अपने निमित्त संकल्प लेकर के अनुष्ठान करा लेना चाहिए। तो ये तो बात रही आज के राशिफल की। हम लोगों ने जाना कि किस तरीके से राशि के अनुसार आपको देवी भगवती की पूजा आराधना और किस विशेष मंत्र का जाप प्रयोग आज करना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं आज द्वितीया की तिथि में विशेष स्वरूप की पूजा आराधना होती है दुर्गा देवी के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की। तो इस स्वरूप का क्या नियम है, क्या विधान है, क्या इनका महत्व है, कैसा इनका स्वरूप दिखता है और साथ में आ, माता का प्रिय भोग क्या है और आज की तिथि में, द्वितीया की तिथि में आयुर्वेदिक औषधि कौन सी माता को समर्पित करनी चाहिए, इस बारे में हम लोग जानकारी करते हैं। नवदुर्गाओं में दुर्गा दूसरी दुर्गा का स्वरूप जो है उसे हम ब्रह्मचारिणी के नाम से जानते हैं। नवरात्र पर्व के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। साधक इस दिन अपने मन को माता के चरणों में निवेदित करते हैं। ब्रह्म का अर्थ होता है तपस्या और चारिणी का अर्थ होता है आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। सच्चिदानंद में ब्रह्म स्वरूप की प्राप्ति कराना आदि विद्याओं की ज्ञाता ब्रह्मचारिणी के इस लोक के समस्त चर और अचर जगत की विधाओं का ज्ञाता है।
इनका स्वरूप सफेद वस्त्र में लिपटी हुई कन्या के रूप में है, जिसके एक हाथ में अष्टदल की माला है, दूसरे हाथ में कमंडल विराजमान रहता है। यह अक्षय माला और कमंडल धारिणी ब्रह्मचारिणी नामक दुर्गा शास्त्रों के ज्ञान और निगमागम तंत्र मंत्र आदि से संयुक्त हैं। अपने भक्तों को यह अपनी सर्वस्त्र सर्वज्ञ संपन्न विद्या दे करके विजयी बनाती हैं। माता ब्रह्मचारिणी सदैव अपने भक्तों पर कृपा दृष्टि रखती हैं और संपूर्ण कष्ट दूर करके अभिष्ट कामनाओं की पूर्ति करती हैं। माता का जो प्रिय भोग है वो नवरात्र की द्वितीया की तिथि में माता को शक्कर का भोग समर्पित किया जाता है, जिससे घर के सभी सदस्यों को जो है विद्या और बुद्धि की प्राप्ति होती है, साथ ही साथ इससे आयु में भी वृद्धि होती है। और अगर आयुर्वेदिक औषधीय गुण की बात करते हैं तो देवी दुर्गा का स्वरूप जो है, दूसरा स्वरूप ब्रह्मचारिणी का स्वरूप जो है वो ब्रह्मा का स्वरूप कहा गया है। ब्राह्मी जो है वो आयु को बढ़ाने वाली ब्राह्मी औषधि का स्वरूप ये होता है और ब्राह्मी जो है वो आयु को बढ़ाने वाली, स्मरण शक्ति को तेज करने वाली, रुधिर विकारों को दूर करने के साथ साथ स्वर को मधुर करने वाली होती है। ब्राह्मी को सरस्वती का स्वरूप भी शास्त्रों में माना जाता है। तो इस प्रकार से आप माता के स्वरूप की पूजा आराधना कर सकते हैं। अब क्योंकि माता का जो स्वरूप है वह साधना का, ज्ञान प्राप्ति का स्वरूप है, तो ऐसे में अगर आज की तिथि में आप सरस्वती गायत्री मंत्र का जाप करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। अगर आप माँ ब्रह्मचारिणी के किसी मंत्र का प्रयोग करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो मेरी समझ से आज की तिथि में आ, सरस्वती गायत्री मंत्र का प्रयोग करना बहुत ज़्यादा लाभकारी और चमत्कारी हो सकता है। और जैसे लगातार हम लोग चर्चा करते आ रहे हैं, इन विशेष मंत्रों को आप आज की विशेष तिथि में भी प्रयोग में ले सकते हैं। और क्योंकि आपकी जानकारी के लिए नवरात्र के सारे एपिसोड आपको समय से पहले उपलब्ध कराए जा रहे हैं, तो अपनी ज़रूरत समझ करके, अपनी ज़रूरत के मंत्र का चयन करके आप नवरात्र की पहली तिथि से प्रतिपदा से लेकर के नवमी तक भी किसी एक मंत्र की जाप विधि को पूरा कर सकते हैं, उसकी भी आप साधना कर सकते हैं। तो हम लोग बात करते हैं सरस्वती गायत्री मंत्र की। इस मंत्र से ज्ञान बुद्धि की वृद्धि होती है और स्मरण शक्ति में चमत्कारी रूप से आपको वृद्धि अनुभव होगी। जो भी जातक, जो भी साधक, जो भी विद्यार्थी इसका प्रयोग करना चाहें वो अवश्य करें। यह मंत्र इस प्रकार है: ओम सरस्वत्यै विद्महे ब्रह्मपुत्री धीमहि तन्नो देवी प्रचोदयात्। तो सरस्वती गायत्री मंत्र का जाप आज भी किया जा सकता है। आज माता ब्रह्मचारिणी की तिथि है और साथ ही साथ आप चाहें तो नवरात्र की पहली तिथि से लेकर के अंतिम नवमी की तिथि तक भी इसका प्रयोग करके लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय दुर्गे, शिव दुर्गे।